इस वीडियो में हम capital O और small O की पहचान सीखेंगे आप भी मेरे साथ साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए यह है capital O capital O और यह है small O small O यह क्या है capital O और यह क्या है small O O से बनता है orange orange यानि Malta O orange यानि Malta अब आप बताएए O से क्या बनता है O orange यानि Malta बेलकुल थीक यह है capital O capital O और यह है small O small O small O यह क्या है capital O और यह क्या है small O O से बनता है ox ox यानि bell O ox ox यानि bell बेल चलिए बाप बताएए O से क्या बनता है O ox ox यानि bell पिलकुल थीक यह है capital O capital O और यह है small O small O O यह क्या है capital O और यह क्या है small O O से बनता है ostrich ostrich यानि शुतरमुर्ग O ostrich ostrich यानि शुतरमुर्ग चलिए अब बताएए O से क्या बनता है O ostrich ostrich यानि शुतरमुर्ग बिलकुल थीक यह है capital O capital O और यह है small O small O यह क्या है capital O और यह क्या है small O O से बनता है O और यानि उल्लू अब आब बताएए O से क्या बनता है O और यानि उल्लू पिलकुल सही चलिए अब हम capital O और small O को लिखने का तरीका सीखते हैं capital O लिखने के लिए सबसे उपर वाली लाइन से शुरू करेंगे और पहली लाइन और तीसरी लाइन के दर्मियान एक बड़ा सा गोल दाइरा बना देंगे यह है capital O और small O लिखने के लिए दूसरी और तीसरी लाइन के दर्मियान बिलकुल इसी तरहां लेकिन यह जरा छोटा होगा गोल दाइरा यह है O small O capital O के लिए पहली से तीसरी लाइन के दर्मियान बड़ा सा गोल दाइरा बिलकुल गोल capital O और small O के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दर्मियान एक गोल दाइरा जहां से शुरू किया था वही लाके रोग देंगे small O capital O के लिए सबसे उपर वाली लाइन से शुरू करते हुए तीसरी लाइन के दर्मियान एक बड़ा सा गोल दाइरा और यह है capital O small O के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दर्मियान गोल दाइरा यह है small O फिर से कोशिश करते हैं Capital O के लिए पहली लाइन से तीसी लाइन तक और फिर वापस उपर पहली लाइन तक लाके मिला देना है एक बड़ा सा गोल दाइरह मकमल हो गया Capital O Small O के लिए दूसरी से तीसी लाइन तक जहां से शुकिया था वापस आगए और यहां लाके मिला दिया यह है Small O Capital O के लिए पहली लाइन से तीसी लाइन के दिरमियान बड़ा सा गोल दाइरह पहली लाइन पर लाके रोक दिया Capital O Small O के लिए दूसरी लाइन से तीसी लाइन को टच करते वे वापस उपर और दूसरी लाइन पर लाकर जहां से शुकिया था वहा लाके रोक दिया यह है Small O चलिए अब आप बताएए Capital O लिखने के लिए कहां से शुरू करेंगे सबसे उपर वाली लाइन से और कैसे लिखेंगे गोलाई में गोल दाइरे की तरहां वापस उपर ले आएंगे जहां से शुकिया था और यहां लाके रोक देंगे बिल्कुल ठीक अब बताएए यह क्या है Capital O शाब बाश अब Spollow कहां से शुरू करेंगे दूसरी लकीर से और कहां तक जाना है तीसरी लकीर तक और कैसे लिखना है बिल्कुल गोल दाइरे की तरह और यहां लाके रोक देना है यह क्या है Small O शाब बाश अब आपने Letter O से शुरू होने वाली चीजों के नाम बताने है यह क्या है Ox Ox यानी Bell अब यह बताएए क्या है Orange Orange यानी Malta और यह क्या है Ostrich Ostrich यानी शुतरमुर्ग और अब यह क्या है Owl यानी Ullu बिल्कुल सही फिर से कोशिश कीजिये यह क्या है Orange Orange यानी Malta और यह क्या है Ox और यह क्या है और यह क्या है Ostrich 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 यानी शुतरमुर्ग बिल्कुल सही एक मरतबा फिर कोशिश करते हैं यह क्या है और यह क्या है Ostrich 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 यानी शुतरमुर्ग और यह क्या है Orange Orange यानी Malta यह क्या है Ox Ox यानी Bell बिल्कुल ठीक शबाश अब आप इस वीडियो को बार बार री प्ले करके इसके साथ साथ पढ़ने और लिखने की कोशिश कीजिए इस तरह आप बहुत जल्द Capital O और Small O की पहचान सीख लेंगे